नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का यहां पर स्वागत है। दोस्तों आज है यहां पर 14 नवंबर और आज हम लोग यहां पर झारखंड के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस यहां पर देखने वाले हैं। तो अगर आप JHARKHAND LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाएगी। और डेली मॉर्निंग में यहाँ पर छः बजे जो है वो करंट अफेयर्स की वीडियो आती है। आप यहाँ पर डेली छः बजे जो है वो करंट अफेयर्स की वीडियो देखा करिए ताकि आपको जितने सारे एग्जाम्स अभी होने वाले हैं उसमें काफ़ी आपको यहाँ पर फ़ायदा जो है वो होने होगी। और पीडीएफ के लिए जो है आप यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक जो है Telegram group का वो मिल जाएगा। आप वहाँ पर डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम वाला लिंक जो है वो उसमें क्लिक कर ग्रुप जो है वो ज्वाइन कर लीजिए। पीडीएफ जो है आपको शाम के सात बजे वहाँ पर ग्रुप में मिल जाया करेगी। तो चलिए आज का यहाँ पर जो महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है वो हम लोग यहाँ पर देखते हैं। तो आज का सबसे पहला प्रश्न जो है वो यहाँ पर देख लीजिए। तो झारखंड की शहर राजधानी रांची में कितने ट्रैफिक कंट्रोल जंक्शन जो है वो बनाए जाएंगे? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर आपका option number C is right answer होगा। यहाँ पर कुल जो है वो 28 ट्रैफिक कंट्रोल जंक्शन बनाए जाएंगे। तो option number C is right answer यहाँ पर होगा। चलिए डिस्क्रिप्शन में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो राजधानी रांची में कुल प्रस्तावित जो है वो इक्यासी ट्रैफिक कंट्रोल जंक्शन बनाने हैं, उसमें से 28 जंक्शन का निर्माण जो है वो अब यहाँ पर शुरू किया जाएगा। तो यहाँ पर 28 फिलहाल जो है वो बनाए जा रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो राजधानी रांची में यहाँ पर ट्रैफिक कंट्रोल जंक्शन जो अभी बनाए जाएंगे वो है 28 कुल बनाए जाएंगे। Option number C is right answer यहाँ पर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, यहाँ पर अगला क्वेश्चन है, राज्य के किस जिले में मतदाताओं को साइन लैंग्वेज में वोटरों को जागरूक किया जाएगा? साइन लैंग्वेज जो सुन नहीं सकते हैं तो उनके लिए यहाँ पर जो है साइन लैंग्वेज का इस्तेमाल कर वोटरों को जागरूक किया जाएगा। या किस जिले में मतदाताओं को जागरूक किया जाएगा? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer यहाँ पर होगा। रांची जिले में जो है वो यहाँ पर साइन लैंग्वेज के माध्यम से जो लोग नहीं सुन सकते हैं उनको यहाँ पर जो वो जो वोटर हैं उनको जागरूक किया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, रांची जिले में की जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अच्छा यहाँ पर देख लीजिए, चुनाव आयोग की यहाँ पर बात हुई है। तो ईसीआई चीफ झारखंड जो है, इलेक्शन कमीशन जो है चुनाव आयोग के झारखंड के जो चीफ हैं वो कौन है? विनय कुमार चौबे हैं। और जो इलेक्शन काउंसिल ऑफ इंडिया के यहाँ पर पूरे इंडिया का जो चीफ है वो कौन है? सुनील अरोड़ा है। जो ईसीआई का इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का यहाँ जो स्थापना हुई थी कब हुई थी? पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुई थी। हेडक्वार्टर जो है वो आपका कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में है। तो इतनी जानकारी आपको यहाँ पर ईसीआई से मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, राज्य में किन लोगों का मतदान की सुविधा जो है यहाँ पर पोस्टल बैलेट से करवाने का फैसला लिया गया है? तो किन लोगों का जो वोट है वो पोस्टल बैलेट के माध्यम से कराया जाएगा? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी जो होगा यहाँ पर और बी जो होगा यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो बुजुर्गों का यहाँ पर जो है वो मतदान पोस्टल बैटल बैलेट के माध्यम से यहाँ पर जो है वो की करवाया जाएगा। ठीक है, तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए डिस्क्रिप्शन में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो राज्य में अस्सी साल से अधिक उम्र वाले बुजुर्ग और दिव्यांग मतदाताओं को डाक मतपत्र जो है वो यहाँ पर मतदान करने की सुविधा की गई है। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। पोस्टल बैलेट के माध्यम से बुजुर्ग जो है वो अस्सी साल के वो मतदान कर पाएंगे और ऐसा जो है चुनाव आयोग ने यहाँ पर दिशा निर्देश जो है वो जारी कर दिए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर राज्य में वोटिंग के दिन पोलिंग बूथ पर यहाँ पर जो है वो भीड़ है या नहीं है जानकारी पाने के लिए कौन सी ऐप के माध्यम से लोग यहाँ पर जान पाएंगे। तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी जो होगा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बूथ ऐप की मदद से जो है यहाँ पर आ, लोग जान पाएंगे कि बूथ पर जो है वो भीड़ है या नहीं है, कितनी नंबर है वहाँ पर, ये सब सारी जानकारी जो है वो बूथ ऐप के माध्यम से यहाँ पर आपको पता चल पाएगा। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा, बूथ ऐप। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, राज्य चुनाव आयोग द्वारा किसे चुनाव आयोग का स्टेट आइकॉन बनाया गया है? तो स्टेट आइकॉन जो है वो किसे बनाया गया है? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा यहाँ पर गोलू ओहदार। क्या नाम है? गोलू ओहदार को यहाँ पर जो है वो चुनाव आयोग द्वारा जो है राज्य चुनाव आयोग द्वारा यहाँ पर स्टेट आइकॉन यहाँ पर बनाए गए हैं। तो option number C is right answer यहाँ पर होगा। चलिए डिस्क्रिप्शन में हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं कि गोलू ओहदार जो है वो कौन है। तो राज्य चुनाव आयोग द्वारा जो है वो दिव्यांग क्रिकेटर गोलू ओहदार को स्टेट आइकन बनाया गया है। तो कौन है ये? एक दिव्यांग क्रिकेटर है और इनको गोलू ओहदार को यहाँ पर स्टेट आइकन बनाया गया है। दिव्यांग मतदाताओं को मताधिकार का प्रयोग करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए उन जो दिव्यांग हैं उनको उन्हें स्टेट आइकन बनाया गया है। साथ ही जो है वो नेत्रहीन मतदाताओं के लिए ब्रेल लिपि में वोटर स्लिप की भी व्यवस्था की गई है। जो स्लिप होती है वोटर की वो ब्रेल लिपि में भी उपलब्ध कराई गई है। तो यहाँ पर गोलू जो ओहदार हैं यहाँ पर उनको स्टेट आइकन बनाया गया है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है यहाँ पर, कौन बनेगा करोड़पति में झारखंड से किसने एक करोड़ रुपये जीत जो है वो हासिल की है? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर आपका option number B is right answer हो जाएगा यहाँ पर। तो धनबाद के हैं ये और अजीत कुमार ने यहाँ पर जो है वो कुल एक करोड़ रुपए यहाँ पर राशि जो है वो केबीसी में कौन बनेगा करोड़पति में यहाँ पर जीत दर्ज की है, जीत हासिल की है इतनी राशि का एक करोड़ रुपये की। तो option number B is right answer हो जाएगा। इससे पहले जो है एक डाल्टनगंज की थी पलामू की, पच्चीस लाख रुपये वहाँ पर जीत दर्ज की थी। उसका नाम जो है, उनका नाम आप बताइए कमेंट बॉक्स में। आप, मैंने आपको जो है पिछले करंट अफेयर कुछ बताए थे आपको, आपको याद होनी चाहिए, आप कमेंट करके जो है वो बताइए। इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा, जो पच्चीस लाख रुपया जीती थी और वो पलामू के डाल्टनगंज की थी।
तो यहाँ पर चलिए डिस्क्रिप्शन में देख लेते हैं यहाँ पर। तो कौन बनेगा करोड़पति में धनबाद के अजीत कुमार ने एक करोड़ रुपये की राशि जीत हासिल की है। इस सीजन में वे चौथे करोड़पति बने हैं। तो ये करोड़पति बनने वाले इस सीजन में 2019 सीजन में जो है यहाँ पर चौथे करोड़पति बने हैं। और केबीसी की यहाँ पर शुरुआत जो है हुई कब हुई थी? इसकी शुरुआत जो है वर्ष 2000 में इसकी शुरुआत हुई थी। ये भी याद रखिएगा, आपसे कहीं भी पूछा जा सकता है कि केबीसी की शुरुआत जो है वो कब हुई थी। तो यहाँ पर अजीत कुमार जो होगा option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और अगला क्वेश्चन है, रांची जिले में कुल कितने आदर्श मतदान केंद्र बनाए जाएंगे? कुल जो है वो आदर्श मतदान केंद्र, आदर्श मतदान केंद्र क्या होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर कुल कितने आदर्श मतदान केंद्र बनाए जाएंगे? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer हो जाएगा। कुल 270 यहाँ पर मतदान केंद्र जो है वो आदर्श बनाए जाएंगे। आदर्श मतदान केंद्र में क्या-क्या व्यवस्था होगी वो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो आदर्श मतदान केंद्र में कुर्सी, पानी, ग्लास, शौचालय, रस्सी से घेरा बनाया जाएगा वहाँ उसके आसपास, और दिव्यांग के लिए जो है वो व्हील चेयर की व्यवस्था होगी। साथ ही जो है मेन गेट को सजाया भी जाएगा। और तो ये जो है वो आदर्श यहाँ पर मतदान केंद्र बनाए जाएंगे। कुल जो है वो 270 यहाँ पर रांची जिला में बनाए जाएंगे। चलिए तो आप यहाँ पर आंसर ऑफ द डे देख लेते हैं। कल जो हमने आपसे प्रश्न पूछे थे उसका आंसर यहाँ पर देख लेते हैं। तो आईआरडीए संस्था द्वारा किसे प्रतिभा सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर जो यहाँ पर आप, आपका option number B is right answer हो जाएगा। डॉक्टर अजय झा को यहाँ पर आईआरडीए दो संस्था द्वारा प्रतिभा सम्मान से सम्मानित किया गया था। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। तो कई खेलों को प्रमोट करने की भूमिका निभाने के लिए आईआरडीए द्वारा जो है यहाँ पर डॉक्टर अजय को प्रतिभा सम्मान से सम्मानित किया गया था। आईआरडीए इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी। क्या होता है? इंश्योरेंस रेगुलेटरी डेवलपमेंट अथॉरिटी। इसकी स्थापना है कब हुई थी? 1999 में हुई थी। हेडक्वार्टर जो है इसका मुंबई, सॉरी हैदराबाद में है यहाँ पर। और इस, इनके इसके जो चेयरमैन है वो कौन है? सुभाष चंद्र खुंटिया। ठीक है, कौन है? सुभाष चंद्र खुंटिया। तो ये याद रखिएगा यहाँ पर। चलिए क्वेश्चन ऑफ द डे देख लेते हैं यहाँ पर। क्वेश्चन ऑफ द डे में जो है वो क्वेश्चन है, झारखंड 2018 सृजन लोक कविता सम्मान, सृजन लोक कविता सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? इसका सही आंसर जो है आप कमेंट बॉक्स में यहाँ पर कमेंट करके बताइएगा। इन चारों ऑप्शन में से जो है वो यहाँ पर कौन सही आंसर है? नीरज नीर, अशोक सिंह, यह दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा इसका सही आंसर जो है वो क्या होगा। तो ये थी यहाँ पर आज की महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस, और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी। तो ज़रूर लाइक करिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को अधिक से अधिक जरूर शेयर करके किया करिए, और साथ ही जो है वो आप यहाँ पर Telegram group में भी ज्वाइन कर लीजिए, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक जो है वो मिल जाएगी।